नमस्कार दोस्तों, सी फॉर सिनेमा में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं SBzzz. दोस्तों, मैंने कहा था कि मैं Dhindora की story circle एनालाइज करूंगा, तो चलिए आज वो करते हैं। आप में से जिन लोगों ने Dan Harmon story circle का वीडियो देखा है उनको याद होगा कि इसमें आठ पॉइंट के बारे में मैंने बताया था जो इस सर्किल को कंप्लीट करता है। और अगर आपने story circle का पहला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ देख के आइए, आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। हाँ, तो जो मैं बता रहा था, अब एक एक करके हम देखेंगे कि Dhindora का story structure कैसे इस बेसिक story circle से मिलता है। Dan Harmon story circle का पहला पॉइंट है a character is a zone of comfort. तो इस सीरीज में आप देखेंगे कि भुवन, उसके पिता और उसकी माँ सीरीज के शुरू में अपने अपने दुनिया में एक कंफर्ट जोन में रहता है। भुवन अपने दोस्तों के साथ, उसके पिता अपने दफ्तर में और भुवन की माँ उसके घर के काम में और कुकिंग वगैरह लेके बिजी रहते हैं। एज यूजुअल जिंदगी चलता रहता है उनका। उसके बाद आता है point two, but they want something. Bhuvan, Bhuvan के पिता और माँ कोई भी इस जिंदगी से खुश नहीं है, उन्हें कुछ चाहिए। यहाँ वो चीज़ क्या है? पैसा। वजह अलग अलग है। भुवन फॉरेन जाना चाहता है म्यूजिक को लेके पढ़ने के लिए, उसके पिता चाहते हैं थोड़ा सिक्योरिटी और आराम की जिंदगी, और भुवन की माँ को चाहिए स्टेटस। इसके बाद आता है point three, they enter a unfamiliar situation. इस कहानी में वो कब शुरू होता है? भुवन के पिताजी की लॉटरी की टिकट खरीदने के बाद। जब सबको पता चलता है कि उन्हें लॉटरी मिली है और सब बधाई देने आते हैं, लोग तरह तरह की चीज़ें मांगने लगते हैं, लेकिन कहानी की सेंट्रल कैरेक्टर जो है यानी कि भुवन के पिता, उनको कुछ याद ही नहीं है। अगर यहाँ पे थ्री एक्ट स्ट्रक्चर के हिसाब से एक्सप्लेन करें तो भुवन के पिताजी का लॉटरी मिलना और एक्सीडेंट होना स्टोरी का प्लॉट पॉइंट वन है। दो चीज़ें मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो एक ही सीन में उन्हें पता चलता है कि उन्हें लॉटरी मिली है और उसी सीन में उनकी एक्सीडेंट भी हो जाता है। और अगर आप देखें तो जब लोग उन्हें बधाइयाँ देने लगते हैं, चीज़ें मांगने लगते हैं, तो उन्हें पता है कि उस लॉटरी का कुछ होने वाला नहीं है, फिर भी सिचुएशन ऐसा बन जाता है कि वो किसी को खुल के सब कुछ बता नहीं सकते। मतलब ये उनके लिए पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है और स्टोरी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए ये बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद आता है point four, adapt to it, जहां हमारा सेंट्रल कैरेक्टर सिचुएशन को हैंडल करना सीख लेते हैं। यहाँ भी भुवन के पिताजी सिचुएशन को हैंडल कर लेते हैं और वो डिसीजन लेते हैं कि किसी से कुछ कहना ही नहीं है, चुपचाप रहना है, और वो यही करते हैं।
इसके बाद आता है point five, got what they wanted. मैंने आपको बताया था कि स्टोरी की इस पॉइंट पे क्या होता है। या तो हमारे सेंट्रल कैरेक्टर को लगता है कि उसे मंजिल मिल गई है पर वो नहीं मिलती है, या फिर इमीडिएट रिलीफ के लिए उनको जो चाहिए वो मिल जाता है। इस कहानी की अगर बात करें तो भुवन के पिताजी को चाहिए था पैसा, वो तो उनको कहानी की इस पॉइंट पे आके नहीं मिलता है, लेकिन इमीडिएट रिलीफ के लिए उनको चाहिए था लोग जो उन्हें परेशान कर रहे थे उनसे मुक्ति, वो उनको मिल जाता है। इसके बाद आता है point six, pay heavy price for it. मतलब ये जो इमीडिएट रिलीफ उसे मिलता है या फिर उसे लगता है कि मंजिल मिल गया है, उसके लिए उसे एक भारी कीमत चुकाना पड़ता है। यहाँ पे भी ऐसा ही होता है, भुवन की फैमिली को सोसाइटी से अलग कर दिया जाता है। जब सबको पता चलता है कि भुवन के पिताजी की असलियत में लॉटरी लगा ही नहीं, तो सोसाइटी से उन लोगों को अलग कर दिया जाता है। भुवन के पिताजी से अब कोई बात भी नहीं करना चाहता है। जो लोग दो दिन पहले भी उन्हें किसी तरह से खुश करने में लगे हुए थे, वो लोग अभी उनका मुंह भी देखना नहीं चाहते हैं। इसके बाद आता है point seven, then return to their familiar situation. अब ये फैमिलियर सिचुएशन में वापस कैसे आएंगे? अब इतना पापड़ बेलने के बाद, इतना कुछ होने के बाद एक ही चीज़ उन्हें कंफर्ट जोन में ला सकता है, एक ही चीज़ उन्हें फैमिलियर सिचुएशन में ला सकता है, और वो है मंजिल का सचमुच मिल जाना। और वो अब सच में मिल जाता है। भुवन के पिताजी की इस बार सच में लॉटरी लग जाती है और वो वापस अपने कंफर्ट जोन में आ जाते हैं। इसके बाद आता है पॉइंट एट, हैविंग चेंज्ड। मतलब फिर से आपका कैरेक्टर वापस अपने कंफर्ट जोन में तो आता है, लेकिन वो पहले जैसा नहीं रहता है, वो और बेहतर होता है, क्योंकि इस पूरी कहानी की जर्नी की वजह से उसने कुछ सीखा है और उस सीख की वजह से वो बदल गया है। और अगर इस कहानी की बात करें तो इस कहानी की पूरी जर्नी के बाद भुवन के पिताजी समझ गए थे कि आम लोग कितने सेल्फिश होते हैं और सब कुछ सबको बता देना भी अच्छा नहीं होता है, इसलिए वो भी बदल जाते हैं। इस बार भुवन के पिता अपनी लॉटरी पाने की बात किसी को भी नहीं बताते हैं, बल्कि भुवन की माँ भी किसी को नहीं बताती है, लेकिन वो अपने लाइफ को भी बेहतर बनाते हैं और साथ-साथ लोगों की मदद भी करते हैं। और यहाँ पे story circle भी खत्म होता है और ये कहानी भी। story circle को आप कैसे अपनी राइटिंग में अप्लाई कर सकते हैं ये जानने के लिए story circle पे बनाया हुआ वीडियो का पार्ट वन आप ज़रूर देखिए, बिल्कुल मिस मत कीजिए। आज के लिए बस इतना ही।
वीडियो अगर पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही film making वीडियोस और अच्छे अच्छे फिल्मों की खबरें आपको इस चैनल में मिलता है और मिलता रहेगा।
तो keep writing, keep watching SBzzz.
मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए take a very good care of yourself.